अगर आप एक website बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो ये जो महीना है ये बहुत ही ज़बरदस्त है कोई भी ऑनलाइन चीज़ परचेज करने के लिए, क्योंकि इस पूरे महीने ब्लैक फ्राइडे सेल चलती है। ब्लैक फ्राइडे सेल अमेरिका में मनाई जाती है, जिसमें ऑनलाइन जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उन पे 50 टू 70% ऑफ होता है। तो अगर आप एक wordpress website बनाने की सोच रहे हैं, होस्टिंग सर्विस खरीदने की सोच रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का हो सकता है। इस video में हम बताने वाले हैं कैसे आप बहुत ही चीप प्राइस में होस्टिंग सर्विस और डोमेन परचेज कर सकते हैं। तो होस्टिंग सर्विस खरीदने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पे एक लिंक दिया गया है, वहां पे आपको क्लिक करना है और इसके आगे की जानकारी चलिए हम अपने डेस्कटॉप से सीख लेते हैं।
तो यहाँ हम समझने वाले हैं कि कैसे आप अगर इस महीने होस्टिंग सर्विस खरीद रहे हैं तो आपके लिए बहुत फ़ायदे का सौदा साबित हो सकती है। जब आप लिंक पे क्लिक करके होस्टिंगर के इस पेज पे आते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है एक एडवर्टीजमेंट जिस पे लिखा है 139 पर मंथ के हिसाब से आप डोमेन ले सकते हैं। और ये कैसे आप ले सकते हैं और 139 भी लेने के बाद में आपको कितना बेनिफिट यहाँ पे आपको मिलने वाला है। तो यहाँ पे गो फॉर it पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे हम जाते हैं सिंगल web hosting प्लान पे सबसे पहले और देखते हैं कि भाई इसमें हमें क्या फ़ायदा मिल रहा है। तो ये 79 यानी अस्सी रुपये में भी एक रुपया कम है। अब यहाँ पे हमें क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। यहाँ पे हमें एक website के लिए ये प्लान मिलता है, थर्टी जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है, टेन थाउजेंड विजिट मंथली आप यहाँ पे कर सकते हैं और एक ईमेल अकाउंट यहाँ पे आपको मिलेगा। और इसके बाद में यहाँ पे फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट मिलता है जो कि आठ सौ पचपन रुपये वैल्यू का है। देख लेते हैं कि भाई इसमें फ़ायदा है कि नहीं, उसके बाद आगे ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे ऐड टू कार्ट करते हैं। आप देखेंगे यहाँ पे 77% ऑफ हो गया। 48 महीने के लिए अगर आप ये प्लान लेते हैं तो आपको पड़ेगा ये सैंतीस सौ बानवे रुपये का। अगर इसे लेते हैं आप 24 महीने के लिए तो पड़ेगा अट्ठाईस सौ रुपये का, और अगर आप एक साल के लिए लेते हैं तो आपको पड़ेगा 139 का, यानी सोलह सौ अड़सठ रुपये का ये प्लान आपको एक साल के लिए पड़ेगा। अब यहाँ पे जब टैक्स लग जाता है, टैक्स क्योंकि यहाँ पे 18% होता है, तो ये उन्नीस सौ अड़सठ रुपये का प्लान हो गया। इसमें मैं आपको भी कूपन कोड और बता देता हूँ, आपको यहाँ पे my big guide टाइप करना है और ऐड कर देना है, तो 7% की छूट आपको और मिल जाएगी। तो ये हो गए अठारह सौ सत्ताईस रुपये। अब यहाँ पे अब चूंकि हमें जो एस एस एल सर्टिफिकेट है वो फ्री मिलता है इसके साथ में, तो उसकी वैल्यू क्या है वो ज़रा हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम आते हैं एस एस एल सर्टिफिकेट पे, और यहाँ पे अगर आप अलग से एस एस एल खरीदते हैं किसी डोमेन के लिए तो वो आपको आठ सौ पचपन रुपये का पड़ेगा लाइफ टाइम का। तो ये जो बहुत बड़ा बेनिफिट है वो यहाँ पे आपको मिलेगा। अगर आप यहाँ पे ट्राई करेंगे आठ सौ पचपन रुपये तो केवल एक हज़ार रुपये में आपको ये जो होस्टिंग सर्विस है, सिंगल web hosting सर्विस, ये पूरे एक साल के लिए मिल जाएगी, यानी सौ रुपये महीने में टैक्स वैक्स सब लगा के आपको यहाँ पे एस एस एल सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा और आपको केवल डोमेन यहाँ पे अलग से लेना है। अब इससे भी वैल्यूएबल जो सर्विस है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। ये है 139 की, जिसे आप कहते हैं प्रीमियम web hosting सर्विस। अब ये आपको यहाँ पे दी गई है वन थर्टी नाइन पर मंथ में, और यहाँ पे क्या मिलेगा, हंड्रेड वेबसाइट्स आप रन कर पाएंगे।
पच्चीस हज़ार मंथली विजिट आपके website पे हो सकते हैं। फ्री ईमेल आपको यहाँ पे मिल जाता है, इसके अलावा फ्री एसएसएल मिल जाता है और free domain भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप wordpress को मैनेज कर सकते हैं, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है। तो ये काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है, अगर आपको पसंद नहीं आता तो थर्टी डेज़ की मनी बैक गारंटी है, आप कभी भी अपना पैसा वापस करा सकते हैं। तो इसको हम ऐड टू कार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि भाई अब इसमें हमें बेनिफिट क्या मिलता है। तो अगर अड़तालीस महीने के लिए आप इसे परचेज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको ये एक सौ उनतीस रुपये पर मंथ का प्लान पड़ेगा। इसका अगर आप टोटल कॉस्ट लगाएंगे यहाँ पे, तो मैंने अपना जो कूपन है वो हटा देता हूँ, तो जो टोटल कॉस्ट बैठेगा अड़तालीस महीने यानी चार साल का, वो बैठेगा आपका अठहत्तर सौ तिहत्तर रुपये। और एक बार फिर से हम यहाँ पे my big guide type करेंगे एंड इसको अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे ये आपको केवल तिहत्तर सौ सात रुपये का पड़ेगा चार साल का प्लान। अब फ़ायदा और क्या है चार साल के प्लान में, इसमें आपको यहाँ पे आप देखेंगे तो अगर हम कोई भी डोमेन अभी परचेज करते हैं तो डोमेन की कॉस्ट है छः सौ सात सौ रुपये के बीच में, आठ सौ रुपये के बीच में। तो यहाँ पे जो डोमेन की कॉस्ट है, आप कोई भी डोमेन सेलेक्ट कर लीजिए, वो आपको फ्री मिलेगा, यानी आठ सौ रुपये का और फ़ायदा हो गया। और इसके बाद में भी एस एस एल सर्टिफिकेट यानी आठ सौ पचपन रुपये का, तो सोलह सौ रुपये लगभग का फ़ायदा यहाँ पे हो जाएगा। एक बार हम कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर लेते हैं, तिहत्तर सौ माइनस सोलह सौ, तो चार साल का आपको जो होस्टिंग सर्विस है, डोमेन फ्री है, एसएसएल सर्टिफिकेट फ्री है, सत्तावन सौ रुपये का आपको ये पड़ जाएगा। अगर डिवाइड कर दें इसको चार के साथ में तो केवल चौदह सौ पच्चीस रुपये सालाना की ये सर्विस आपको पड़ेगी। तो एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। अब समझ लेते हैं कि कैसे ये बाय करना है, आपको आगे पेमेंट का ऑप्शन क्या आएगा और कैसे आप आगे इसमें जो डोमेन है वो परचेज कर सकते हैं, अपनी एक wordpress की website इस पर कैसे बना सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पे हमने होस्टिंग प्लान परचेज कर लिया है और जब पहली बार आप लॉगिन करेंगे होस्टिंग प्लान को परचेज करने के बाद में तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सो हमने जो होस्टिंग प्लान परचेज किया उसके साथ में हमें मिला है free domain नेम, यानी हमें डोमेन नेम के लिए अलग से पैसा खर्च नहीं करना है। यहाँ पे क्लिक करके आप अपने website के लिए एक डोमेन फ्री में ले सकते हैं। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आपको अपने डोमेन नेम को डालना है, तो उदाहरण के लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ शर्मा जी की शॉप और यहाँ से हम इसको क्लेम करते हैं। अगर ये डोमेन नेम होगा तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए हमारा जो डोमेन नेम है वो अवेलेबल है और वो हमें मिल गया है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे जाना है स्टार्ट रजिस्ट्रेशन पे। होस्टिंगर मैं आपको इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जो सारी चीज़ें हैं वो बहुत आसान है। होस्टिंगर पे आपको एच पैनल मिलता है जिसमें सारी चीज़ों को करना, जितनी भी सेटिंग्स हैं उनको करना बहुत आसान है। सो डोमेन तो आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, लेकिन आपको कुछ डिटेल्स देनी है, जैसे ये डोमेन आपके पर्सनल यूज़ के लिए है या आपकी किसी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन के लिए है। सो सिंपल आप इसे यहाँ से नेक्स्ट कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी होगी, तो आप अपनी पूरी कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पे फिल कर दीजिएगा और इसके बाद में यहाँ से जो रजिस्ट्रेशन है उसे भी फिनिश कर लीजिएगा।
तो देखिए डोमेन का काम तो कंप्लीट हो गया। अब आपको सिंपल यहाँ से वेरिफिकेशन करानी है जो आपके मेल एड्रेस पे जाएगी और आपका डोमेन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। सो एक वेरिफिकेशन ईमेल आप अपने मेल पे भेज दीजिएगा और लिंक पे क्लिक कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे ईमेल सक्सेसफुल चला गया है। अब हम आते हैं अपने दोबारा होस्टिंग वाले टैब पे और यहाँ पे आपको जो आपकी web hosting आपने परचेज की थी उसका सेटअप करना है। सेटअप करना बहुत आसान है। यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्टार्ट now का बटन दिखाई देगा, इस पे भी आप क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे आपको आपका डोमेन चुनना है जो कि हमने पहले से ले रखा है। सो यहाँ पे शर्मा जी की शॉप हमने सेलेक्ट कर रखा है, इसे यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे। अगर इसके अलावा कोई और भी डोमेन हो आपके पास में तो आप उसे ले सकते हैं। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, माइग्रेट my website और बिल्ड अ न्यू website. तो अगर आप अपनी कोई पुरानी website है उसको आप wordpress पे या होस्टिंगर पे लेके आने चाहते हैं तो यहाँ से आपको ये सेलेक्ट करना है, नहीं तो बिल्ड अ न्यू website के ऑप्शन पे जाना है। सो अगर इन दोनों ऑप्शंस को आप छोड़ना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से इसको स्किप कर सकते हैं। तो फिलहाल हम बिल्ड अ न्यू website के ऑप्शन पे जाएंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछेगा have you ever build a website before, आपने पहले website बिल्ड की है या नहीं की है। तो अगर की है तो आप यहाँ पे येस पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं की है तो आप नो पे क्लिक करेंगे अगर पहली बार है आपका। तो अगर आपका पहली बार है तो आप यहाँ से होस्टिंगर का जो इन्होंने एक टूल है जिससे आप website बना सकते हैं उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप wordpress के ऑप्शन पे जा सकते हैं। सो हम wordpress के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे जो कि मोस्ट पॉपुलर ऑप्शन है किसी भी website को बनाने का। अब यहाँ पे आपको बनाना है एक नया wordpress अकाउंट। सो यहाँ पे आपको सिंपल आपका ईमेल एड्रेस डालना है और उसके बाद आपको एक पासवर्ड बनाना है, तो यहाँ पे आप वो बना सकते हैं। सो मैं एक पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ और इसे यहाँ से कंटिन्यू कराऊंगा। कंटिन्यू कराने के बाद में आपको अपने website के लिए एक यहाँ पे टेम्पलेट सेलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे ढेर सारे टेम्पलेट दिए गए हैं जो कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। अगर आप और टेम्पलेट्स देखना चाहते हैं तो शो मोर पे क्लिक करेंगे, आपको ढेर सारे टेम्पलेट्स और भी यहाँ पे दिख जाएंगे। तो कोई भी टेम्पलेट जो आपको सूटेबल लगता हो आपके website के लिए उसको सेलेक्ट कर लीजिए। सो सिंपली हम यहाँ से ले लेते हैं ये मोटिवेशनल स्पीकर वाला टेम्पलेट और उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद में थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी और आप यहाँ पे फिनिश सेटअप पे क्लिक करेंगे। तो देखिए कितना आसान है एक website बनाना। हमने केवल 2-3 मिनट के अंदर एक website बिल्ड करने की जो पूरी प्रक्रिया है वो आ, कर ली है। अब देखिए यहाँ पे कुछ फाइल्स अपलोड होंगी, सारा काम ऑटोमेटिक हो जाएगा। होस्टिंगर इतना इजी है कि एक छोटा सा बच्चा भी यहाँ पे website बना सकता है। सो, लगभग 1 से 1.5 मिनट की जो प्रोसेसिंग है उसके बाद यहाँ पे आपको एक मैसेज दिखेगा, your website is ready. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, पहला wordpress डैशबोर्ड और दूसरा कंट्रोल पैनल का। आप सीधे सीधे मैनेज wordpress पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको जो wordpress है वो इंस्टॉल्ड मिलेगा और यहाँ पे आपको wordpress का पूरा पैनल मिल जाएगा। अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको लेनी ज़रूरी है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारी जो website है वो लाइव हुई है या नहीं। सो आप यहाँ पे कॉर्नर में जाएंगे और विजिट website वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
तो देखिए आपकी जो website है वो लाइव हो चुकी है, लेकिन अभी जो हमने थीम इंस्टॉल की थी वही थीम के यहाँ पे लोगो और यहाँ पे नाम वगैरह लिख के आ रहा है। अबाउट पेज है, ई बुक्स है, कोर्स, कॉन्टैक्ट, ये सारी चीज़ें लिख के आ रही हैं। और आप देख रहे हैं कि जो डोमेन नेम है शर्मा जी की शॉप डॉट कॉम वो भी यहाँ पे आ रहा है। अब ये सारी चीज़ें कैसे आपको बदलनी है उसका बड़ा ही आसान तरीका है। तो आपको सिंपल यहाँ पे डैशबोर्ड में अपीयरेंस का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पे थीम का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपको आपकी थीम के अलावा और भी ढेर सारी थीम्स दिखाई देंगी। तो अभी जो थीम, जो टेम्पलेट हम यूज़ कर रहे हैं, wordpress ने हमें प्री इंस्टॉल करके दी है, उसका नाम है अस्त्र। और इसमें आप कोई भी कस्टमाइजेशन अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन का बटन मिलता है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहली चीज़ आप बदलना चाहेंगे इस लोगो को, सो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ से चेंज लोगो का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये लोगो हट जाए तो आप यहाँ से इसको रिमूव कर दीजिए। सो, यहाँ से ये लोगो आपको दिखाई नहीं देगा। अगर नया लोगो कोई आप लगाना चाहते हैं तो आप वो लगा सकते हैं। और नीचे आपको साइट टाइटल में जाना है, यहाँ पे आपको डिस्प्ले साइट टाइटल का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि लोगो की जगह केवल टेक्स्ट लिखा हुआ है तो इस पर क्लिक कर दीजिए, सिंपल आपको ये लिखा हुआ यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप यहाँ पे लोगो भी लगा सकते हैं या फिर आप नाम भी लिख सकते हैं। सो, इस तरह से आप ढेर सारी एडिटिंग कर सकते हैं अपने website के अंदर। ये सारे चेंजेस करने के बाद में आपको सिंपल पब्लिश पे क्लिक करना है, तो जो भी बदलाव आपने अपने website के अंदर किए हैं वो आपके लाइव हो जाएंगे, यानी लोगों को दिखने लग जाएंगे। अभी जो बदलाव हम कर रहे थे बीच में वो लोगों को सीधे-सीधे नहीं दिखते हैं जब तक कि हम यहाँ से पब्लिश या अपडेट नहीं करते हैं। सो इस तरह से हमने सीखा कि कैसे आप होस्टिंगर पे होस्टिंग और डोमेन को परचेज कर सकते हैं, कैसे wordpress पे आप एक website बना सकते हैं और डोमेन और होस्टिंग होती क्या है। आशा है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो नीचे कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।